Hello everyone, welcome to Pretty Kitchen 1M। मैं हूँ Manisha. आज हम देख रहे हैं कि ब्लैक जेल फूड कलर घर पे कैसे बनाएंगे। चौंक गए ना, क्योंकि ब्लैक कलर कैसे बनाते हैं अभी तक तो किसी को नहीं पता है। और ये जो आप देख रहे हैं ये एकदम घर पे बनाया हुआ न्यूट्रल जेल से black colour, black food colour मैंने बनाया है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा शाइनी है और कितनी अच्छी इसकी थिकनेस है। ये जो ब्लैक जेल फूड कलर है घर का बनाया हुआ, इसकी थिकनेस देखिए, बिल्कुल भी पतला नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट, एकदम घर पे ही हम तुरंत ये सिर्फ प्राइमरी कलर्स यूज़ करके ब्लैक कलर बना सकते हैं। अब मार्केट से आप जब लेते हैं तो इतनी बॉटल से भी कम क्वांटिटी का 150 रुपीज़ का एक बॉटल आता है तो, और उसके ऊपर हमें लगता है शिपिंग के चार्जेस भी। तो कभी भी है ना, हमें लगता है बेकिंग में ब्लैक कलर का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, जैसे केक के ऊपर डेकोरेट करने के लिए, नाम लिखने के लिए। आजकल Fondants में और आइसिंग में ब्लैक कलर बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो ये बहुत लेकिन कम क्वांटिटी में मिलता है बाहर से, तो क्यों ना इसको घर पे ही बनाया जाए। तो और ये बहुत ज़्यादा सेफ़ है, बिल्कुल घर के जो फूड कलर होते हैं उसी से ये बनाया हुआ है और बिल्कुल भी इसमें कोई केमिकल नहीं है। तो आप भी अगर ऐसा ही ब्लैक कलर घर पे ब्लैक जेल फूड कलर बनाना चाहते हैं तो मेरी इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। और ये देखिए पूरी एक बॉटल भी भर चुकी है और फिर से ये बच चुका है मेरे पास इतना सारा ब्लैक कलर। तो अभी जो है वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को पूरा देखिए। और हाँ, बेल आइकन की ऑल ऑप्शन को क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हैं ये है neutral gel, homemade neutral gel जो मैंने घर पे बनाया है। इसकी रेसिपी की लिंक मैं आपको आई बटन में शेयर कर रही हूँ। आई बटन में आप इसकी रेसिपी ज़रूर देख लीजिए। अगर आपको वहाँ पे नहीं मिलती है तो आप मेरे चैनल पेज पे जाकर देख सकते हैं how to make neutral gel, homemade neutral gel, तो आपको वहाँ पे रेसिपी मिल जाएगी। तो ये जो है हमने स्टोर किया है फ्रिज में। तो फ्रिज से जैसे हम बाहर निकालते हैं तो इस तरीके का इसका कंसिस्टेंसी होती है। तो फिर अब इसको यूज़ कैसे करना है, तो यहाँ पे मैंने ब्लैक कलर यूज़ बनाने के लिए मैं यहाँ से थ्री टेबलस्पून ये न्यू होममेड न्यूट्रल जेल लूँगी इस बाउल में। ओके, और फिर से इस बॉटल को, न्यूट्रल जेल की बॉटल को मैं स्टोर करके रख दूँगी। अब यहाँ पे जो है एक पॉट में पानी रखा है, वो गर्म हो रहा है और उसके ऊपर मैंने ये बाउल रखी है। तो क्या होगा कि बाउल जो है वो गर्म होगी, ये कांच की है इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है, लेकिन अगर आप स्टील की बाउल लेंगे तो वो जल्दी हीट हो जाएगा। और आप देखेंगे कि जैसे जैसे ये गर्म हो रहा है न्यूट्रल जेल, ये बहुत ज़्यादा ग्लॉसी हो रहा है, ये ग्लेजिंग हो गया है और ये बहुत स्मूथ टेक्सचर वाला हो गया है। जैसे इसकी एकदम जैसे मैंने बनाया था तब की जो कंसिस्टेंसी थी उस तरीके की इसकी अभी कंसिस्टेंसी ट्रांसपेरेंट और स्मूथ कंसिस्टेंसी टेक्सचर हो चुका है। हमें ऐसा ही चाहिए। अब आ, जो कलर हमें ब्लैक कलर बनाना है, अभी उसके लिए क्या करना है ये हम देखेंगे। तो सबसे पहले मैंने लिया है लेमन येलो कलर। ये एकदम येलो कलर हमें चाहिए, ना ऑरेंज ना केसरी। तो यहाँ पे रसबेरी रेड, एकदम डार्क रेड कलर का वाटर कलर लिया है और नाइसा ब्लू, ये भी वाटर कलर लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं वाटर कलर और ड्राई फूड कलर दोनों यूज़ करके ब्लैक कलर बनाऊंगी। तो आपको यहाँ पे कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास जो भी कलर है, बेसिक प्राइमरी कलर्स, ये तो रहती हैं। अगर आप होम बेकर हैं, आप केक बनाती हैं या फिर कुछ भी फूड से रिलेटेड जो भी चीज़ें हम बनाते हैं तो हमारे पास इतने तो होते ही हैं। तो यहाँ पे मैं ढक्कन खोल के ही सीधा निकाल रही हूँ क्योंकि वो निकल नहीं रहा है बॉटल से। तो यहाँ पे चम्मच में मैं दिखाती हूँ हमें क्या करना है। हमें ये तीनों कलर ऑलमोस्ट सेम क्वांटिटी में लेना है, सेम प्रोपोर्शन होना चाहिए। तो अगर मैंने इतने इसमें लिया है तो ये है almost three to four drops of red raspberry colour. अब ले रही हूँ मैं नाइसा ब्लू कलर। तो नाइसा ब्लू कलर आप यहाँ पे मैं बताती हूँ की पॉइंट कि जो वाटर कलर है इसको यूज़ करने से पहले इसको शेक ज़रूर कीजिए। अब यहाँ पे आप सोचेंगे कि हमारा अगर प्रोपोर्शन थोड़ा कम ज़्यादा हो गया तो क्या करें, क्योंकि वाटर कलर का कॉम्बिनेशन और थोड़ा ड्राई कलर का कॉम्बिनेशन अगर थोड़ा ज़्यादा मात्रा में हो गया या कम ज़्यादा हो गया तो क्या करें। तो बिल्कुल भी डरना नहीं है। यहाँ ये देखिए, यहाँ पे मैंने थोड़ा येलो कलर ज़्यादा ले लिया है प्रोपोर्शन से ज़्यादा, क्योंकि आपके साथ हो सकता है आप थोड़ा सा कम ज़्यादा हो गया तो फिर आप डर जाएंगे या फिर फिर हमारा तो कलर बिगड़ गया, हम कैसे करेंगे आगे, ऐसा आपके साथ हो सकता है। इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा प्रोपोर्शन मैंने येलो का ले लिया। तो क्या होता है अब देखिए मैजिक। तो अब हम इसको मिक्स करेंगे, ये देख रही हैं। अब हम इसको चम्मच से घुमाएंगे और आप देखेंगे कि ये सब कलर जैसे मिक्स होते हैं तो कौन सा कलर बनता है। तो सबसे पहले जितना आप अच्छे से मिक्स करेंगे तो वो जो कलर बनेगा वो हमें दिखेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एकदम डार्क ग्रीन कलर ये बन चुका है। अब ऐसा क्यों हुआ? यहाँ पे जो ये है येलो कलर जो है, येलो कलर की मात्रा प्रोपोर्शन हमने थोड़ी सी ज़्यादा ले ली थी। तो इसको एडजस्ट कैसे करना है? आपको कुछ नहीं करना है, ब्लू कलर और रेड कलर थोड़ा थोड़ा मिला के आपको मिक्स करके ये जज करना है कि कौन सा कलर इसमें कम या ज़्यादा चाहिए। तो ऑब्वियसली येलो कलर थोड़ा पाउडर फॉर्म में था, ड्राई पाउडर फॉर्म में था, तो वो थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है। किसी किसी का ड्राई कलर कितना भी डाले तो कम पड़ता है, और कोई कोई ड्राई पाउडर फॉर्म में जो कलर है वो ज़्यादा डालने के बाद थोड़ा सा ठीक हो जाता है, और कोई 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 पाउडर फॉर्म में जो कलर होता है वो कम में भी अच्छा इफ़ेक्ट करता है। तो ये आपको थोड़ा सा जज करना पड़ेगा। तो ये देखिए ये ग्रीन है, ओके। अब हम इसको, इसमें ब्लू हमने मिलाया था, अब हम इसमें मिला रहे हैं रेड कलर। जितना ब्लू कलर दोबारा से मिलाया था उतना ही रेड कलर इसमें मिलाएंगे। और अब आप देखिए मैजिक, यहाँ पे ये कलर टोटली ब्लैक हो जाएगा। अब मैं अच्छे से मिला के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ऑलमोस्ट ये जो है ना डार्क, एकदम dark maroon, dark brownish colour, और उसके बाद ये आ गया हल्का सा ब्लैकिश ग्रीन। तो अभी इसको ग्रीन से टोटली ब्लैक हमें करना है। तो हमें यहाँ पे एक बात पता चली कि यहाँ पे रेड कलर और थोड़ा सा चाहिए, क्योंकि ब्लू और येलो कलर इसमें थोड़ा सा रेड कलर से ज़्यादा मात्रा में है। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा और रेड कलर। तो इसी तरीके से हमें अगर हम जो प्राइमरी कलर्स है उसको यूज़ करेंगे तो हम ब्लैक कलर घर पे बना सकते हैं। और इससे रिलेटेड और भी कोई कितने सारे हमें कलर्स है जो भी चाहिए होते हैं केक की डेकोरेशन के लिए। आजकल बहुत ही ज़्यादा फैंसी Cakes आ गए हैं जिसके कलर बिल्कुल भी जो नॉर्मल कलर हमें बाज़ार में मिलते हैं उस तरीके के कलर नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि वो कलर कॉम्बिनेशन या प्राइमरी कलर्स मिक्स करके बनाए जाए गए होते हैं और इसलिए उनके कलर बिल्कुल यूनिक होते हैं, अलग होते हैं। अगर आप यूनिक कलर के Cakes बनाएंगे या फिर आइसिंग करेंगे या फिर Fondants या के कलर यूनिक कलर से बनाएंगे तो कोई भी मतलब आप कैसे केक बनाती हैं, फिर अच्छा केक बनाती है या, या फिर आपको तारीफ़ें बहुत अच्छी मिलेगी। तो ये देखिए यहाँ पे बहुत ही अच्छा ब्लैक, एकदम डार्क ब्लैक कलर बन के रेडी है। तो ये देखिए हमारा homemade gel black food colour कितना ग्लॉसी और चमकीला कलर रेडी है। अगर आप इसका यूज़ कुछ लिखने के लिए करना चाहते हैं अपने केक के ऊपर या फिर लाइनिंग के लिए करना चाहते हैं तो इसमें आपको थोड़ी सी शक्कर मिलाकर हल्का सा कुक करना पड़ेगा और उसको नॉर्मल टेम्परेचर पे लाकर यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि शुगर से जो है इसकी और जो मिठास है वो बढ़ेगी और थोड़ी सी थिकनेस जो है वो कंसिस्टेंसी थिकनेस बढ़ जाएगी, ताकि आपका जो है ना कलर, ब्लैक कलर, वो ऐसे ड्रॉप नहीं होगा। ओके, तो इतना इतना आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आइसिंग के लिए यूज़ करते हैं तो सीधा आप फ्रॉस्टिंग के लिए यूज़ करते हैं तो आप सीधा व्हिप क्रीम में इसको मिला सकते हैं और फॉन्डेंट में भी मिला सकते हैं, क्योंकि ये जेल फूड कलर है तो इसमें बिल्कुल भी टेंशन वाली चीज़ नहीं है। तो ये देखिए बिल्कुल डार्क ब्लैक कलर हमारा बनके रेडी है। तो आप, आपको ये वीडियो कैसा लगा तो बिल्कुल कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। और prettykitchen पे मैं हर रोज़ आपके लिए लाती हूँ बिल्कुल यूनिक रेसिपी जो कि आपको कहीं और नहीं मिलेगी। तो YouTube ये prettykitchen को, मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो ये देखिए मैं थोड़ा सा ना अपने हाथ पे लगा के दिखाती हूँ, ये देखिए कितना ब्लैक है, है ना, बिल्कुल ब्लैक। और आप देखेंगे कि जो मार्केट वाला ब्लैक होता है ना, जेल फ्रूट कलर जो 150 या 160 रुपए की जो बॉटल आती है वो भी ऐसा ही होता है ऑलमोस्ट, है ना। तो क्यों ना आपकी बार पूरे कलर्स सिर्फ घर पर ही बनाइए, न्यूट्रल जेल भी घर पे बनाएंगे और कलर्स भी घर पे बनाएंगे। तो ऐसी मेरी एक बॉटल है, ये इसेंस की बॉटल है, इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया और बॉयल बॉइलिंग वाटर पे वॉश करके उबाल लिया था और ड्राई कर लिया था। तो ये देखिए मैं इसको भर के दिखाती हूँ। वो मैंने थोड़ा सा ज़्यादा भर दिया है इसमें, तो ये थोड़ा सा गिरने की अभी ये देखिए गिर गया। ओ my God. तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा डार्क ब्लैक कलर ये बन के रेडी है, आ, है ना। तो ये बॉटल मैं अभी पैक कर देती हूँ अच्छे से वॉश करके। ये देखिए अभी फिर से मैं दिखाती हूँ आपको। देखा आपने कितना अच्छा ब्लैक जेल ब्लैक कलर हमारा रेडी है। और इसको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, फॉन्डेंट में, Cakes में, Cakes की लाइनिंग के लिए कि आप कहीं पर भी ब्लैक कलर का बहुत ही ज़्यादा आजकल यूज़ हो रहा है। और ऐसे ही मैं white colour homemade white gel food colour कैसे बनाएं उसकी भी रेसिपी लाने वाली हूँ, तो मेरे चैनल पर बने रहिए। और हर रोज़ ढाई बजे मेरा जो है ढाई से तीन बजे तक मेरा वीडियो अपलोड होता है, तो देखना बिल्कुल भी ना भूलिए। और please subscribe Pretty Kitchen, like and click the bell icon button. तो मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।